HELLO STUDENTS, next हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है आपको। देखो you given है आपके पास, ए गिवन है, बी गिवन है, आपको वेरीफाई करनी है दो कंडीशन है। एक मिनट, ओके, फर्स्ट कंडीशन देखो वेरीफाई कैसे करते हैं। एक मिनट, इसको थोड़ा सा मैं नीचे ले लेता हूँ, L H S R H S की तरह ना। चलो तो फर्स्ट कंडीशन में हम क्या निकालते हैं, पहले एल एच एस निकाल लेते हैं। एल एच एस में हम क्या निकालेंगे, अगर हमें ए यूनियन बी का डैश निकालना है, इसका मतलब मुझे यू में से माइनस करना पड़ेगा ए यूनियन बी को। ठीक है sir, A union B actual में है क्या, देखो ये ए है ये बी है, इन दोनों का यूनियन कैसे लिखूंगा मैं, टू लिखा, थ्री लिखा, फिर फोर इधर से उठा लिया, फिर फाइव उठा लिया, फिर सिक्स उठा लिया, फिर सेवन उठा लिया, फिर एट उठा लिया। ठीक है sir, two four six eight, two four six eight और थ्री फाइव सेवन। अब यूनियन में से अगर इसको माइनस करेंगे two three four five six eight, two three four five six seven eight, तो वन और नाइन बचेगा आपके पास ओनली। कितना बचेगा, वन और नाइन बचेगा। ठीक है सर, आया समझ में? आ तो गया सर थोड़ा बहुत। ठीक है, ये एल एच एस आ गया। अब आप देखो आर एच एस को, आर एच एस में क्या निकालना है आपको, A dash intersection B dash. अब आप सबसे पहले तो ए डैश लिख दो। सर ए डैश क्या होगा, ए के अलावा जो भी बच गए हैं, है ना, यू के अंदर ए के अलावा जो भी बच गए हैं वो टू फोर सिक्स एट तो ए में है, तो इसके अलावा क्या बच गया आपके पास, वन बच गया, फिर टू आ गया इसमें तो थ्री बच गया, फिर फोर आ गया इसमें फाइव बच गया, फिर सिक्स आ गया इसमें सेवन बच गया, फिर एट आ गया इसमें, फिर नाइन बच गया। इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन फिर बी, बी डैश मतलब बी के अलावा, बी के अलावा देखो वन है, टू इसमें आ गया, थ्री इसमें आ गया, फिर फोर ले लेते हैं हम, फिर फाइव इसमें आ गया है तो सिक्स ले लेते हैं हम, फिर सेवन इसमें आ गया, फिर हम एट ले लेते हैं, फिर हम नाइन ले लेते हैं। अब इनका कॉमन पार्ट, कॉमन पार्ट का मतलब जो दोनों में आ रहा है, दोनों में क्या क्या आ रहा है भैया, दोनों में सर एक तो वन आ रहा है और दोनों में नाइन आ रहा है। अब आप देख लो इन दोनों को L H S R H S equal है, तो हम लिख सकते हैं L H S equals to R H S, hence proof. आप ये वाले आर एच एस वाली कंडीशन है इसके नीचे करना, मेरे पास स्पेस नहीं इसलिए मैं दोनों मतलब लेफ्ट राइट रख रहा हूँ, आप ऐसे मत रखना, थोड़ा सा तरीके से करना क्वेश्चन। नेक्स्ट देखो यहाँ पर हम एल एच एस प्रूफ करेंगे। मुझे अगर ए इंटरसेक्शन बी का डैश करना है, कॉम्प्लीमेंट करना है, तो मुझे यूनियन में से ए इंटरसेक्शन बी को माइनस करना पड़ेगा। ठीक है, अब ए इंटरसेक्शन बी मतलब ए और बी में कुछ कॉमन होगा जो आप उठा लो यहाँ से। देखो एक तो टू कॉमन है हमारे पास और थ्री फाइव सेवन, बस टू के अलावा और कुछ नहीं है क्या, फोर सिक्स एट नहीं है बस। अब यू में से अगर मैंने टू हटा दिया, क्या कहा मैंने, यू में से टू हटा दिया तो क्या बचा मेरे पास, one three four five six seven eight और नाइन।
नेक्स्ट देखो R H S, R H S में मुझे क्या निकालना है, A dash union B dash. तो पहले तो ए डैश लिख देते हैं हम ऊपर वाले में से देख के, वन थ्री फाइव सेवन और नाइन। यूनियन बी लिख देते हैं हम वन फोर सिक्स एट और नाइन। इन दोनों का आप क्या लिख दो, यूनियन लिख दो। इन दोनों का आप क्या लिख दो, यूनियन लिख दो। तो इन दोनों का यूनियन का मतलब क्या हो गया, वन हुआ, फिर थ्री हुआ, फिर फोर हुआ, फाइव हुआ, सिक्स हुआ, सेवन हुआ, एट हुआ, नाइन हुआ। अब आप इन दोनों को मिलान कर लो, one three four five six seven eight nine. इसका मतलब L H S equals to R H S आ गया और ये हो गया आपका हैंस प्रूफ। बताओ कोई दिक्कत है क्या? नहीं सर, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं। क्लियर है यहाँ तक? Complete question number fourth, exercise 1.5।